राम राम, जय छत्तीसगढ़। आप सबके मोर यूट्यूब चैनल Sach Se Sakshatkar में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज मैं आप सबके सामने राजनीतिक विश्लेषण लेके मैं नहीं आया हूं। एक ऐसे विषय जैन हमर खेती किसानी, किसान और गांव से जुड़े हैं और वो बलौदाबाजार भाटापारा जिला के मामला है। मामला तो एक जिला के है, लेकिन अगर आप सब वो बात ला सुनहू या समझू तो ये पूरा छत्तीसगढ़ के खेती किसानी और गांव से जुड़े मामला है। देखो, आप लोग मैं बताता हूं, बड़ा ये बात, ये विश्लेषण करे मां मैं बहुत ज़्यादा सहज भी नहीं हूं। मैं अभी सिमगा ब्लॉक, बलौदाबाजार भाटापारा जिला के सिमगा ब्लॉक के गांव है मोभट्ठा। ये मोभट्ठा गांव पूर्णतः खेती किसानी के गांव है, नहर अपासी है, गंगरेल बांध से पानी आते और सैकड़ों एकड़ में ये मोबट्टा गांव में सब्जी के उत्पादन होते। आसपास के गांव में बोरतरा है, टिकुलिया है, कुकरा चुंदा है, मोटियारी डी है, लावर है, खरगाड़ी है, ऐसे आपके बुची पार है, ऐसे आसपास के गांव में धान उत्पादन के साथ साथ सैकड़ों एकड़ में सब्जी उत्पादन होते और ये गांव पूरा छत्तीसगढ़ ला सब्जी सप्लाई करते। यहाँ पे छत्तीसगढ़ शासन अनुमति देते कि एक कंपनी शायद जेकर नाम है Rama metal and energy limited private limited, वो हा खेती किसानी के जमीन में अपन उद्योग ला खोली। और जहां तक मोला मालूम है ये स्पंज आयरन के फैक्ट्री है। एकर सुगबुगाहट गांव में, गांव में जाए के बाद, गांव में सबके बीच में सुने के बाद, समझे के बाद एकर सुगबुगाहट चालू हुई इस गांव में अप्रैल के महीना में। तो गांव वाले मन सात अप्रैल के जो मोला पता है एक ग्राम सभा बुलाइस कि किसी भी परिस्थिति में फैक्ट्री को ना खोलना दिया जाए। सोलह में से लगभग दस पंच, उप सरपंच ओमा दस्तखत करिस, पूरा गांव ओमा लगभग पूरा गांव में दस्तखत करिस कि, कि कलेक्टर महोदय के नाम से आवेदन बनिस कि कोई भी प्रकार से यहाँ पे फैक्ट्री खोले के या कार्रवाई आगे बढ़ाए के अनुमति न दिया जाए। और ये ज्ञापन कलेक्टर साहब ला, जिला पंचायत सीईओ ला, एसडीएम ला, तहसीलदार ला और जनपद के सीईओ ला ग्रामवासी मन दिस। अब चूंकि शासन ये निर्णय ले चुके हैं कि और अनुमति दे चुके हैं कि मोहभट्टा में फैक्ट्री ये खुली, तो प्रक्रिया आगे बढ़ी। लेकिन एक बीच आप लोग बता दो कि शायद फरवरी माह में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री आदरणीय bhupesh baghel जी कबीर पंथ मन के धर्म स्थल दामाखेड़ा में आ रही से, ये भी सिमगा ब्लॉक में, जो मोहभट्टा से लगभग एयर डिस्टेंस में 6 से 7 किलोमीटर एक लगभग दूरी में एक गांव है मोहभट्टा और दामाखेड़ा। वहां पे पंथ श्री प्रकाश मुनि साहब के आदेश से, जनता के निवेदन से मुख्यमंत्री जी घोषणा करीस कि 10 किलोमीटर के रेडियस में, दामाखेड़ा के 10 किलोमीटर के रेडियस में कोई भी फैक्ट्री नहीं खोला जाएगा। अब एक घोषणा हो गए, जनता ला विश्वास हो गए कि अतक बड़े धर्म स्थल में कबीरपंथी मन के बीच में, हजारों कबीरपंथी और ग्रामीण मन के बीच में जब प्रदेश के मुखिया घोषणा करत थे कि 10 किलोमीटर के रेडियस में कोई फैक्ट्री नहीं खोले जाई, तो गांव वाले मन आश्वस्त हो गए कि अब ये फैक्ट्री नहीं खुली और हमारे खेती खार, पर्यावरण, जल, पानी और गांव के जो बीमारी हजारी है तेखर से हमन बात जबो। लेकिन यही बीच में फिर मोहभट्टा आसपास के गांव ला पता चलते कि 25 अक्टूबर के, सॉरी 25 सितंबर के, 25 सितंबर ही माह के एक दो दिन पहली, दो तीन दिन पहली, जैसे भी समझो आप, 25 सितंबर के पर्यावरण जन सुनवाई होना है, जो दिल्ली सरकार के माध्यम से राज्य शासन और जिला प्रशासन वाला करते। फिर गांव वाले मन इकट्ठा हुई अपन भावना ला रखे बर, प्रशासन ला अवगत कराए बर 22 तारीख के फिर एक विशेष ग्राम सभा गांव वाले मन आयोजित करते हैं कि पर्यावरण विभाग की जन सुनवाई को रद्द किया जाए। हम ग्रामीण आसपास के मोहभट्टा के लोग जन सुनवाई नहीं चाहते, फैक्ट्री नहीं चाहते। लेकिन और ये, गांव वाले मन मोला जन बताइस कि एक ज्ञापन वो कलेक्टर ऑफिस में जाके सैकड़ों की संख्या में 300-400 ग्रामीण जमा महिला पुरुष सियान सब बलौदाबाजार कलेक्टर ऑफिस में देखे ऐस। लेकिन प्रक्रिया आगे बढ़ी। 25 तारीख के 10 से 12 जन सुनवाई रही, लेकिन सैकड़ों लगभग हजार के ग्रामीण विरोध करिस जन सुनवाई के, और जिन प्रस्तावित स्थल रही से जन सुनवाई के वहां पे महिला मन धरना बैठ गए और जन सुनवाई संभव नहीं हो पाई। यही बीच में फोर्स, शासन प्रशासन के फोर्स, पुलिस के फोर्स आ गए और जो 10 से 12 के बीच में रही से, ये मोर सामने नई दुनिया के पेपर है, मोर सामने नवभारत पेपर है, एमा साफ साफ लिखे है कि प्रस्तावित स्थल पे जन सुनवाई नहीं हो पाया ग्रामीणों के जबरदस्त विरोध के कारण। एमा प्राधिकृत अधिकारी एडीएम साहब के हवाले से बयान भी है कि ग्रामीणों के जबरदस्त विरोध के कारण प्रस्तावित स्थल पर जन सुनवाई नहीं हो पाया। और एमा ये भी छपे है कि प्रस्तावित स्थल से कुछ दूर दूरी में प्रशासन और फैक्ट्री के आदमी मिलके जन सुनवाई ला पूरा करिस। अब गांव वाले मन के कहना है कि ये फर्जी है, ये गलत है, ये जन सुनवाई में प्रभावित क्षेत्र के एक भी आदमी ला प्रशासन जान नहीं दीस, काबर के बीच में भयंकर बड़े फोर्स खड़े हो गए, बीच में फोर्स हो गए, ओ पार दुरिया में जन सुनवाई करे के दावा है प्रशासन के और ए पार जनता के विरोध। ये फोटो नवभारत और नई दुनिया पेपर में छपे है, कौ-, कौन से तारीख के? 26 तारीख के पेपर में यह है, फोटो में भी स्पष्ट दिखा थे और इसमें लिखे हैं कि कोई भी ग्रामीण को प्रशासन ने जन सुनवाई में आने नहीं दिया, बात रखने नहीं दिया और करीब करीब 20-25 किलोमीटर दूर तिल्दा क्षेत्र के कुछ लोग, अब वो फैक्ट्री के लोग थे, कौन थे ये प्रशासन जानता है। गांव वाले मन कहते थे कि हमन कुछ नहीं जाना, जन सुनवाई नहीं हुए, ये गांव के कहना है और जन सुनवाई कर दी। अब मैं ये विश्लेषण के माध्यम से, अपन चैनल के माध्यम से मैं आप सबके मा-, जिन मोर साथी मन, जिन मोर चैनल के व्यूअर्स है, उमन से मैं कमेंट्स के माध्यम से पूछना चाहता हूं कि फैक्ट्री के विरोध मैं व्यक्तिगत तौर पे खुद नहीं कर रहा हूं। अमोला लगते कि कोई भी क्षेत्र के जनता फैक्ट्री के विरोध नहीं करे, लेकिन फैक्ट्री लगना कहां चाहिए? फैक्ट्री ऐसे जगह में लगना चाहिए जहां मानव बस्ती दूर हो, तालाब ना हो, नदियां ना हो, जलवायु प्रदूषित ना हो, खेती खार बर्बाद ना हो, मतलब शुद्ध हवा प्रदूषित मत हो, गांव में बीमारी मत फैलाए। बस्ती से सैकड़ों किलोमीटर दूर प्रशासन ला रोड बनावाए, पानी देवाए, बिजली देवाए, बंजर जमीन देवाए, ताकि पर्यावरण, जलवायु और मानव समाज ला कोई प्रकार की बीमारी हजारी ना हो। ये शासन की जिम्मेदारी है। लेकिन पता नहीं शासन के का सोच रही थे, मैं नहीं जाना। लेकिन आज ये पांच छह गांव के आदमी आज बड़ा दुखी है, खून के आंसू रोवत है। अपन हम पीड़ा ला काला बतावन कि जब पूरा गांव नहीं चाहते कि फैक्ट्री नहीं लगना चाहिए, तो काबर लोकतंत्र में जनता के भावना ला कुचल के काबर बरपेली काबर फैक्ट्री लगाना चाहत हवा। और एक बात बता दूं मैं, ये क्षेत्र में गांव वाले मन कहते कि हमन कोनो बेरोजगार नहीं है, सैकड़ों एकड़ में सब्जी होते बारह महीना, पूरा गांव में धन दौलत भरे पड़े, ऐसे गांव के आदमी मन के कहने। लेकिन प्रशासन के हठ धर्मिता स्पष्ट गांव वाले मन कहा थे कि भयंकर हठ धर्मिता रही से प्रशासन के, और जिन जन सुनवाई करे जिन दावा है वो बिल्कुल रूप से ग्रामीण मन के कथानुसार वो पूरा फर्जी है। उमा रोकेगी कि गांव के जनता मत जाए और तुरंत प्र-, प्रस्तावित स्थल ला बदल दिस और काफी दूर जाके सुनसान इलाका में जन सुनवाई कर दिस। मैं ये विश्लेषण के माध्यम से मोर जतका व्यूअर से साथी मन है, आप सबसे मैं निवेदन करूं कि आप मन अपन स्तर में शासन से निवेदन करो कि खेती खार के जमीन में वो फैक्ट्री मत डालाए, ग्रामीण जनता गांव के नजदीक में फैक्ट्री मत डालाए। गांव अगर जनता विरोध करत है तो विरोध के भावना की कदर कराए। फैक्ट्री आप डालो ऐसे जगह में डालो जहां उद्योग भी फले फूलाए, शासन में राजस्व आवाए और हमारे छत्तीसगढ़ आगे बढ़ाए। लेकिन मोहभट्टा जैसे जगह में, खेती किसानी के जगह में जहां पे बारह महीना सब्जी का उत्पादन होता है, ऐसे जगह में ये फैक्ट्री नहीं खुलना चाहिए। अतके हमार कहना है, मैं अपन विशेषण के माध्यम से बोलता हूं, गांव में उदासी है, गांव में गुस्सा है। मैं प्रशासन से एक और विनती करता हूं कि बहुत साल पहले चौरेंगा गांव में ही बरपेली कांड हो रही से सिमगा ब्लॉक में दो चार जन के मोर भाई मन के मर्डर हो गए, हत्या हो गए और लगे लोग फैक्ट्री हा उखड़ गए। मैं निवेदन करता हूं कि गांव के जनता, ग्रामीण जनता मोहभट्टा के, खरगाड़ी के, लावर के, आपके जिन आजू बाजू के गांव है, खासकर मोहभट्टा जहां फैक्ट्री लगना है, वहां के जनता के भावनाओं के आप कदर करो। आदरणीय मुख्यमंत्री जी, शासन के हमर जतका भी मंत्रीगण हैं, विधायकगण हैं और बहुत महत्वपूर्ण पदाधिकारी मन है। आप ये मोहभट्ठा गांव में ग्रामीण के भावनाओं के कद्र करो और यहाँ पे आप फैक्ट्री जिन अनुमति दे खोले के ओला रद्द करो। ये जनता के मांग है, पूरा ये क्षेत्र बर्बाद हो जाए। आप सही जगह के चुनाव करो, पूरा जनता आपके साथ है, उद्योग के समर्थन में है। लेकिन आप सबसे ये विनती है कि शासन प्रशासन अपने जनता ऊपर अत्याचार मत करे। एक तरफ हमन कहथन कि छत्तीसगढ़िया सरकार है, और आज मैं मीडिया के बंधु मन से भी निवेदन करता हूं, अगर ये मोर आवाज, ये मोर विशेषण प्रदेश और देश के मीडिया तक पहुंचा थे तो आप सिमगा ब्लॉक के मोहभट्ठा गांव में आओ और जनता से पूछो कि कैसे मन खून के आंसू रोवत है, कैसे मन दुखी है, कैसे मन गुस्सा में है, कैसे मन तकलीफ में है। सिर्फ उद्योग लगे से ही पूर्ण विकास नहीं हो सकता, खेती भी चाहिए। अगर किसान नहीं होए तो हम लोहा तांबा पीतल नहीं खा के जी सकन। हमला अन्न भी चाहिए और उद्योग भी चाहिए, ये बैलेंस होना चाहिए। आप ऐसे जगह उद्योग लगाओ जेमा मानव जीवन ला प्रदूषण से आप बचा सको, बीमारी हजारी से हमर भाई बहनी दाई महतारी बचा सको, खेती किसानी ला हमन बचा सकन, हमर तरिया ला बचा सकन, हमर गाय गरुआ ला बचा सकन, हमर ग्रामीण परिवेश, हमर ग्रामीण जनता ला बचा सकन। यही मोर विशेषण है। और मैं यूं विनती करता हूं कि गांव में आके आप जनता के बीच में आके जन सुनवाई करो। अगर सही मायने में करना है, चुपचाप सुनसान इलाका में फैक्ट्री वाला और अधिकारी चार आदमी, जैसे पेपर में साफ साफ छपे, चार आदमी खड़े होके, ये जन सुनवाई के अच्छा तरीका नहीं है, सही तरीका नहीं है, ये गलत है, ये अवैध है, इन्हें निरस्त करना चाहिए। और मोहभट्ठा में ग्रामीण जनता के भावनाओं के अनुसार सरकार फैसला लाए। यही शुभकामनाओं के साथ आप जरूर कमेंट्स करो कि कैसे अत्याचार और अन्याय के कहानी मोहभट्ठा गांव में हुआ थे। आप सब आओ गांव में, मिलाओ जुलाओ, देखो और गांव वाले मतलब ताकत दो। आप सब मोर Sach Se Sakshatkar चैनल के साथ जुड़े हो, सब्सक्राइब करत जाओ, लाइक करत जाओ और ये जो मोर अलग विशेषण है एला आप कैसे लगी आप ला जरूर कमेंट्स करके बताओ। यही शुभकामनाओं के साथ आप सबला गणेश चतुर्थी के गणेश भगवान के गाड़ा गाड़ा बधाई, शुभकामनाएं। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।